नमस्कार मित्रों, आज का हमारा विषय है जिस पर हम बात करेंगे वो है भिन्न योग्यता वाले बच्चों के लिए शिक्षण अधिगम की तैयारी और आकलन पद्धतियाँ। जहाँ तक बात है कि हम क्या सीखेंगे, तो आज हम ये सीखेंगे कि जो भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थी हैं वो क्या हैं, कौन हैं, उनके क्या प्रकार होते हैं, और जो ये भिन्न योग्यता वाले बच्चे हैं इनके लिए शिक्षण अधिगम की तैयारी में क्या मसले हैं, उसमें क्या करने की ज़रूरत है और क्यों करने की ज़रूरत है, अनुकूलन क्या होता है, अनुकूलन क्यों करने की ज़रूरत है और क्या उसमें करते हैं। इसके अलावा आकलन के बारे में अभी हम जानेंगे कि आकलन का अर्थ क्या है। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों की जब हम बात करते हैं तो उनसे संबंधित आकलन की चुनौतियाँ क्या हैं और भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों के आकलन के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस बारे में हम कुछ सुझावों पर भी चर्चा करेंगे। अब हम सीधे शुरुआत करते हैं कि ये भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थी जो हम बात कर रहे हैं ये कौन बच्चे हैं जिनको हम भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थी कह रहे हैं, कौन से विद्यार्थी हैं जो भिन्न योग्यता वाले हैं। तो एक तो बात ये हमको जानना ज़रूरी है कि हर व्यक्ति की क्षमताएँ और रुचियाँ और व्यवहार भिन्न-भिन्न होते हैं। कोई भी दो व्यक्ति चाहे वो जुड़वा ही क्यों ना हो, उनकी क्षमताएँ, रुचियाँ और व्यवहार समान नहीं होते हैं। उनके समान सारी ये क्षमताएं हों, चाहे रुचियां हों, चाहे व्यवहार हो, ये हमेशा भिन्न-भिन्न होते हैं। एक और बहुत महत्वपूर्ण बात इसी से जुड़ करके जो आपको जानने की ज़रूरत है कि ये जो भिन्नता है, ये भिन्नता तो सब में है, लेकिन कतिपय विद्यार्थियों की भिन्नता जो है, कतिपय व्यक्तियों की भिन्नता जो है, वो अलग से स्पष्ट दिखाई पड़ती है। कुछ की दिखती नहीं है, होती सब में है, लेकिन कुछ लोगों की स्पष्ट दिखाई पड़ती है और इनकी ये जो स्पष्टता से दिखाई पड़ने वाली भिन्नता है, ये शिक्षण के लिए, शिक्षक के लिए नवीन चुनौतियां प्रस्तुत करती है। ये भिन्नता जो है ये शिक्षण के लिए नवीन चुनौतियां प्रस्तुत करती है, जो बहुत महत्वपूर्ण बात है जो हमको जानने की ज़रूरत है। और ये भिन्नता जब नवीन चुनौतियां प्रस्तुत करती है तो इन चुनौतियों से जूझना भी शिक्षक का काम है और इस जूझने में सबसे महत्वपूर्ण है कि इनकी भिन्नता को सम्मान दिया जाए, इनकी भिन्नता को जाना जाए, समझा जाए। और जब आप इनकी भिन्नता को जानेंगे, समझेंगे, सम्मान देंगे तो आपको पता ये भी चलेगा कि आपको इनके भी अधिगम को अधिकतम संभव स्तर तक, ऑप्टिमम, ऑप्टिमम लेवल तक ले जाने के लिए प्रयास करना अनिवार्य है। तो भिन्न आवश्यकता या भिन्न योग्यता या भिन्न क्षमता वाले जो विद्यार्थी हैं, इनके शिक्षा, इनका अधिगम वो आज की तारीख में हमारी प्राथमिकता है और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्राथमिकता है। यही समावेशी शिक्षा का संप्रत्यय है। समावेशी शिक्षा का भी यही अर्थ है कि जो भिन्न आवश्यकता वाले विद्यार्थी हैं, सबको हम मेन स्ट्रीम एजुकेशन में, सबको मुख्य धारा की शिक्षा में हम शामिल करके सबको एक साथ उनके शिक्षण अधिगम पर हम फोकस करें, उनका शिक्षण अधिगम पर काम करें, यही समावेशी शिक्षा का भी मामला है। तो भिन्न योग्यता की जब भी आप बात करते हैं तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि ये समावेशी शिक्षा की मूलतः हम बात कर रहे हैं। अब थोड़ा सा इस पर भी चर्चा कर लें कि ये जो हम बार बार भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थियों की बात करते हैं, ये कौन लोग हैं जो भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थी हैं जिन पर हम ज़्यादा फोकस बनाते हैं, जिनकी हम ज़्यादा बात करते हैं, इनके प्रकार क्या हैं? तो जब हम इनके प्रकारों की बात करते हैं भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थियों की, तो इनके जो प्रकार हैं वो आप ऐसे कह सकते हैं कि बहुत प्रकार हैं। हर किस्म के बच्चे हैं जिनको, जिनकी भिन्नताएं हैं। मैंने आपको बताया भी कि हर बच्चा भिन्न होता है, लेकिन फिर भी कुछ खास कैटेगरीज हैं, कुछ खास बिरादरी हैं, कुछ खास तरीके हैं, कुछ खास समूह हैं जिनको आप भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थियों के तौर पर पहचान सकते हैं, जान सकते हैं। इनमें सबसे पहले हैं दिव्यांग बच्चे। इससे पहले हम इनको विकलांग बच्चे भी कहते रहे हैं, अक्षम बालक कहते रहे हैं, विशिष्ट बालक कहते रहे हैं। हर शब्द के अपने कैनोटेशंस हैं, उनके मतलब उनके सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव हैं, जिनकी वजह से हम कई सारे शब्दों का प्रयोग आज की तारीख में करना पसंद भी नहीं करते हैं कि नकारात्मकता से हमें बचना है। क्योंकि मूल मकसद तो यही है ना कि आप एक लेबल लगाना चाहते हैं, एक, एक समूह के आप पहचानना चाहते हैं कि एक लेबल के माध्यम से, तो आप इन बच्चों को दिव्यांग बच्चों के तौर पर पहचान सकते हैं। इसी किस्म के जो दूसरा प्रकार है इन बच्चों का, वो है प्रतिभाशाली बच्चों का। कुछ बच्चे अन्य बच्चों की तुलना में विशेष प्रतिभाशाली होते हैं और ये जो प्रतिभाशालिता है, ये प्रतिभाशालिता भी आप देखेंगे तो किसी की किसी क्षेत्र में होती, कोई कोई गणित में बहुत प्रतिभाशाली होता है, कोई बच्चा जो है भाषा में बहुत प्रतिभाशाली होता है, कोई बच्चा जो है सृजनात्मक कार्यों में बहुत प्रतिभाशाली होता है, कोई अन्य बच्चा जो है किसी कार्य विशेष में, जैसे मतलब संगीत में या किसी खेल में अधिक प्रतिभाशाली हो सकता है। तो ये जो प्रतिभाशाली बच्चे हैं ये एक अलग किस्म का समूह बनाते हैं जो भिन्न प्रकार के समूह से संबंधित हैं। एक और बहुत महत्वपूर्ण बच्चों का समूह है जो हम कई बार जिसको दरकिनार कर देते हैं, जिस पर हम बात ही नहीं करते हैं, जिसको हम कई बार उसको जानना भी हमको जान हमें जानकारी भी नहीं होती है, वो है भिन्न लिंगी बच्चे। हम लड़के लड़कियों का भेद तो हम बरसों से पढ़ते आए हैं, जानते आए हैं कि मेल फीमेल, पर एक इधर बीच में हमारा हमारा भी राष्ट्र जो है उनको रिकॉग्नाइज करने लग गया है, जिनको उभयलिंगी कहते हैं। अगर आपको किसी शिक्षक को पता लग जाए कि उसकी क्लास में ये बच्चा है उभयलिंगी है, तो सोचिए उसकी चुनौतियाँ कितनी गुना बढ़ेंगी और किस तरीके से वो, मुझे लगता है कि एक अलग ही लेवल की, एक अलग ही स्तर की चुनौती उसके सामने आ जाएगी और उसको डील करने में उसको निश्चित बात है कि दिक्कतें आएंगी, क्योंकि अभी तक हमारे पास उस बारे में कुछ ज़्यादा दिशा ज्ञान है नहीं।
एक और इसी से जुड़ी हुई अगर कैटेगरी की बात करें, एक अलग श्रेणी की बात करें, तो वह भिन्न सामाजिक सामाजिक समूहों के बच्चे। समाज हमारा कई तरीके के अलग अलग समूहों में बंटता है। अब वो जो सामाजिक समूह हैं, अब चाहे आप इनको ये कहें कि पिछड़े बालक, चाहे कहें आप अनुसूचित जाति के बालक या अनुसूचित जनजाति के बालक, तो इस तरीके के हमने कुछ नामा नामकरण कर रखे हैं। और ये भी ध्यान रखिए कि वैश्विक स्तर पर जब हम बात करते हैं तो ये हमारा जो भारतीय स्तर पर हम सामाजिक समूह निर्माण कर रहे हैं, जरूरी नहीं कि वो वैश्विक स्तर पर, पर आप देखेंगे कि सामाजिक समूह पूरी दुनिया का हिस्सा है। हर समाज में कुछ अलग अलग किस्म के समूह होते हैं और उन समूहों की पहचान करना और उन समूहों के आधार पर अपने शिक्षण अधिगम को मॉडिफाई करना, परिमार्जित करना शिक्षक के लिए ज़रूरी होता है। इसलिए ये भिन्नता भी जानने की है। एक और भिन्नता जो बहुत महत्वपूर्ण है, जो मुझे लगता है आज का जो हमारा बाजार का समय है इसमें ज़्यादा ही महत्वपूर्ण हो जाता है, वो है भिन्न आर्थिक समूहों के बच्चे। निश्चित बात है कि जिसके माता-पिता जो हैं वे एक, जिसे कह सकते हैं कि बहुत धन संपदा वाला जीवन जीने वाले हैं, और एक ऐसा बालक जिसके माता-पिता बड़ी मुश्किल से खाने का व्यवस्था कर पाते हों, दोनों को आप एक ही तरीके से शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया से लाभान्वित नहीं कर सकते हैं। दोनों में अंतर रहेगा और अंतर होता है। तो ये जो अंतर है, जब तक वो हम यूटोपिया जरूर है कि हम चाहते हैं कि सब लोग एक समान उसके हो जाएंगे, पर वो उस तरीके की चीज़ें अलग हैं। पर आप ये देखें कि जब तक ये भिन्न आर्थिक समूह रहेंगे तब तक उनके सम, उनसे संबंधित बच्चों की भिन्न आवश्यकताएं भी रहेंगी। तो भिन्न आर्थिक समूहों के बच्चे भिन्न आवश्यकताओं वाले होते हैं, ये भी हमें पहचानने की जरूरत है। इसी से जुड़ा हुआ एक अलग कैटेगरी या एक अलग श्रेणी है जिसको हम कहते हैं भिन्न शैक्षणिक स्तर वाले परिवारों के बच्चे। कुछ परिवार ऐसे होते हैं जिनमें माता-पिता हाईली एजुकेटेड होते हैं, खूब पढ़े लिखे होते हैं, तो उनके बच्चों को अगर आप देखें और एक ऐसा परिवार जिसके माता-पिता का अक्षर से कभी सामने ही नहीं हुआ, जिनको जो दोनों अंगूठा ही छाप हैं, तो आप उस बच्चे को और इस बच्चे को कोई आपस में तुलना नहीं कर सकते। दोनों की आवश्यकताएं बिल्कुल भिन्न होती हैं, जिनको हमें जानने की, समझने की और जिन, जिसको हमें चुनौती के तौर पर स्वीकार करने की आवश्यकता होती है। ये कुछ प्रकार हैं भिन्न आवश्यकता। अब बात करते हैं कि जो भिन्न योग्यता और भिन्न क्षमता और भिन्न आवश्यकता वाले बच्चे हैं, इनके लिए जब हम शिक्षण अधिगम की बात करें तो उनके लिए क्या तैयारी करने की जरूरत है। वैसे तो ये बहुत ही व्यापक मामला है, बहुत व्यापक इसलिए मैं कहता हूं कि जितनी भिन्न योग्यता उतनी ही भिन्न शिक्षण अधिगम प्रक्रिया, और जितनी भिन्न भिन्न शिक्षण अधिगम प्रक्रियाएं उतना ही भिन्न आकलन। तो आप कुल मिलाकर ये देखेंगे कि पूरा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया प्रारंभ से लेकर अंत तक जो है बच्चों की आवश्यकताओं के अनुरूप करने की हमको आवश्यकता होती है। और चूंकि बच्चों की आवश्यकताएं भिन्न भिन्न होती हैं, इसलिए हमें शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में भी उसी हिसाब से परिवर्तन करने होते हैं, परिमार्जन करने होते हैं, वृद्धि करनी होती है, कभी-कभी कुछ चीज़ें घटाने की भी जरूरत पड़ती है और उसी के अनुसार हमको आकलन में भी अंतर करने पड़ते हैं। तो पहले हम शिक्षण अधिगम की तैयारियों की बात करते हैं, उसके बाद आकलन पर बाद में बात करेंगे। तो जहाँ तक शिक्षण अधिगम की तैयारी की बात है, कि भिन्न योग्यता वाले बच्चों के लिए शिक्षण अधिगम जो है उसमें हम क्या करें, किन चीज़ों। तो मैं बहुत विस्तार का विषय है ये, पर मैं उतने विस्तार में नहीं जाऊंगा। मैं केवल कुछ बिंदुओं को छूना चाहूँगा, कुछ बिंदुओं पर आपका ध्यान आकर्षण चाहूँगा, और वो बिंदु हैं, सबसे पहला है कि आपको वैयक्तिक शिक्षण विधियों का चुनाव करना। हम जानते हैं पिछले काफ़ी लंबे समय से शिक्षा में जो हमारा एक बहस चलती चली आ रही है सामूहिक बनाम वैयक्तिक की, उस पर अभी भी कोई हम किसी परिणाम पर नहीं पहुंच पाए हैं, किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाए हैं। लेकिन जब से हमने ये भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों का संप्रत्यय लेना प्रारंभ किया है, उस पर बात करनी प्रारंभ की है, तब से हम कम से कम एक चीज़ पर जोर देने लग गए हैं कि हमको सामूहिक की तुलना में वैयक्तिक शिक्षण विधियों पर अधिक ध्यान देने की ज़रूरत है, उनको अधिक चुनने की ज़रूरत है, उन पर अधिक काम करने की ज़रूरत है। एक और चीज़ जो हमको करने की ज़रूरत है वो है कि पाठ्य योजना जब हम बनाते हैं तो पाठ्य योजना बनाने में हमको हमेशा वैयक्तिक विभिन्नताओं को स्थान देने की ज़रूरत है। अब ये पाठ्य योजना में वैयक्तिक विभिन्नताओं को स्थान देने की बात थ्योरेटिकली यानी सिद्धांत के रूप में तो हम बरसों बरस से करते चले आ रहे हैं। हम हमेशा से कहते हैं कि जब आप पाठ्य योजना निर्माण करें तो अपने क्लास के, अपनी कक्षा के बच्चों की ओर ध्यान दें। हमारी कक्षा में कुछ बच्चे बहुत अच्छे होते हैं, कुछ औसत बच्चे होते हैं, कुछ थोड़ा कमज़ोर बच्चे होते हैं, तो उन पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि वो हर किस्म के बच्चे जो हैं वो आपकी पाठ्य योजना के माध्यम से समान रूप से लाभान्वित हो सकें। हालांकि कहने में बहुत आसान सब काम है ये, पर करने में मैं जानता हूँ जब आप इसे करना प्रारंभ करेंगे तो बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य है। पर यह निश्चित बात है कि आपको पाठ्य योजना में वैयक्तिक भिन्नताओं को स्थान देना आवश्यक है, उसके अनुरूप अपनी पाठ्य योजना को बदलना आवश्यक। अब इसमें एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ये आप तभी कर पाएंगे जब आपको भिन्नताओं की समझ हो। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप पहले भिन्नताओं को समझें कि भिन्नताएं कौन-कौन सी, कैसी-कैसी होती हैं, किस किस तरह से लोग भिन्न होते हैं। तो ये वैयक्तिक विभिन्नताओं की समझ आपके लिए बहुत आवश्यक है एक शिक्षक के रूप में। अब एक चीज़ और यहाँ से जुड़ी हुई जो मैं कहना चाहूँगा, जो हमारे लिए एक बड़ी चुनौती दिखती है जब भी हम वैयक्तिक विभिन्नता की बात करते हैं, विशेष रूप से जब हम दिव्यांगता की बात करते हैं, तो मैं पाता हूँ कि हमारे अध्यापकों की अभिवृत्ति में, उनकी चेतना में, उनकी संवेदना में बड़े सुधार की ज़रूरत है। हमें शिक्षकों की अभिवृद्धि को धनात्मक बनाने की आवश्यकता है, उनको सचेतन करने की आवश्यकता। कई बार वो जानते ही नहीं है कि ये भिन्न आवश्यकता का बालक है। और संवेदना तो बहुत आवश्यक है, एक शिक्षक के लिए संवेदनशील होना बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत ज़रूरी है। और एक बात और, एक थोड़ा टेक्निकल मामला चल रहा है, थोड़ी तकनीकी बात हो रही है कि अधिगम की सार्वभौमिक युक्ति की आजकल बात चल रही है, यूनिवर्सल डिजाइन ऑफ लर्निंग। ये जो यूनिवर्सल डिजाइन ऑफ लर्निंग है, यानी अधिगम की सार्वभौमिक युक्ति, इसके बारे में भी हर अध्यापक को जानने की और इसको अपने शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में शामिल करने की ज़रूरी है, ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। आ, एक इस हम जिस आज इस समय हम उसको पूरी तरीके से शामिल नहीं कर सकते, पर मैं आपसे अनुरोध करूँगा कि आप अधिगम की सार्वभौमिक युक्ति यानी यूनिवर्सल डिज़ाइन ऑफ लर्निंग के बारे में जितना कुछ जान सकते हो जानने की कोशिश करिए, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तरीके से, और उसको अपने शिक्षण अधिगम में शामिल करने का भी प्रयास करिए। एक और चीज़ इसी के साथ जुड़ी हुई जो मैं कहना चाहूँगा कि जब आप भिन्न आवश्यकताओं वाले बच्चों की बात करते हैं, उनके शिक्षण अधिगम की बात करते हैं, तो आपको हमेशा नवाचारों पर एक नज़र रखने की ज़रूरत होती है। नवाचार मतलब नए नए जो इनोवेशंस हो रहे हैं हमारे क्षेत्र में टीचिंग लर्निंग में, उन पर एक नज़र रखने की हमेशा आपको ज़रूरत है कि कुछ खास बच्चों के लिए कुछ नवाचार नए आ रहे हैं, तो वो जो नए नवाचार आ रहे हैं उन बच्चों के लिए उनको भी हमें अपने शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित करने की बहुत आवश्यकता होती है। एक और चीज़ जो मैं चाहूँगा कि आप ध्यान रखें वो है शोध, रिसर्च। शोध बहुत महत्वपूर्ण है शिक्षक के लिए। तो शोध कार्य में खुद भी शोध करना और दूसरों के शोध पर नज़र रखना एक शिक्षक के लिए बहुत आवश्यक कार्य है। और जो शोध के परिणाम हैं उनसे संबंधित अपनी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अनुकूलन करना भी बहुत महत्वपूर्ण है। अब ये जो अनुकूलन शब्द की बात आई, मैं अभी आपको इसके बारे में थोड़ा और विस्तार से बताना चाहूँगा। अनुकूलन एक बहुत महत्वपूर्ण शब्द है जो आज की तारीख में हर शिक्षक के शस्त्रागार में, मैं शस्त्रागार शब्द का प्रयोग करता हूँ, आप उसको कह सकते हैं उसके कौशलों में होना जरूरी है। ये अनुकूलन का क्या है ये आपको समझने के लिए, अंग्रेजी में इसको हम कहते हैं एडेप्टेशन। अनुकूलन का मतलब है कि आप जैसे हम बात करें कि भिन्न योग्यता भिन्न क्षमता वाले जो हमारे बच्चे होते हैं, तो हर भिन्न क्षमता योग्यता वाले बच्चे के हिसाब से अपने शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को जब हम उस हिसाब से परिवर्तित करते हैं तो आप भिन्न योग्यता भिन्न क्षमता के हिसाब से शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को परिवर्तित करने का जो काम है वही अनुकूलन है। इसी को अनुकूलन कहते हैं। अनुकूलन आमतौर पर हम तीन चीज़ों में करते हैं। पहली चीज़ है आधारभूत संरचनाएं। अब ये आधारभूत संरचनाओं का अनुकूलन सबको दिखता है। एक्सेसिबल इंडिया के नाम से एक कैंपेन भारत सरकार लंबे समय से चला रही है। आ, कितना क्या सफल है उस पर मैं कोई कमेंट करना उचित नहीं समझता, लेकिन इतना ज़रूर है कि कई जगह थोड़े से उसके बदलाव दिखते हैं। आपको विद्यालयों में रैंप दिखते हैं, आजकल रैंप बने हुए हैं। ये जो रैंप दिखते हैं ये आधारभूत संरचना में अनुकूलन है, क्योंकि रैंप की जो हमारे व्हील चेयर से चलने वाले बच्चे हैं उनको रैंप की ज़रूरत होती है, वो सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकते हैं। ये संवेदना हम में आई है, देर से आई है, जल्दी आई है उस पर बात नहीं, पर आई है। तो ये आपके आधार, मैंने केवल एक उदाहरण दिया है। आप देखें टॉयलेट्स हैं, आपके कक्षा कक्ष हैं, फर्नीचर है जिन पर बच्चे बैठते हैं। आपको देखिए कि कितने भिन्न आवश्यकता वाले बच्चे हैं, क्या हम उनके हिसाब से अपने इन चीज़ों में परिवर्तन करते हैं? ब्लैक बोर्ड है, उसके आप आप देखिए कितनी सारी चीज़ें, मैं इसमें विस्तार में जाऊंगा तो ये लंबी लिस्ट होती चली जाएगी, मैं विस्तार में नहीं जाता, पर इतना ध्यान रखिए कि अनुकूलन मैंने आपसे बताया तीन चीज़ों में चाहिए जिससे भिन्न आवश्यकता के बच्चों को हम ठीक से ध्यान दे सकें। उनमें पहला है आधारभूत संरचनाओं पर ध्यान देना।
इंफ्रास्ट्रक्चर पर ध्यान देना। दूसरा है जो शिक्षण अधिगम और उससे संबंधित आचरण है। शिक्षण अधिगम और उससे संबंधित आचरण की जब मैं बात करता हूँ तो ये भी एक बड़ा शब्द है, एक बड़ा क्षेत्र है, जिसमें पाठ्यवस्तु में हमें उचित परिवर्तनों की आवश्यकता पड़ती है, उचित अनुकूलनों की आवश्यकता पड़ती है। शिक्षण अधिगम सामग्री या टीएलएम जिसको हम कहते हैं, उस टीएलएम में हमको बहुत बार परिवर्तन करने की ज़रूरत पड़ती है अलग अलग आवश्यकताओं के अनुरूप अलग अलग आवश्यकता वाले बच्चों के अनुरूप। हमारी कक्षा में जो बच्चे हैं, उनके हिसाब से हमें उसमें परिवर्तन, परिमार्जन, अनुकूलन करने की ज़रूरत पड़ती है। तो शिक्षण विधियाँ जो हैं, अभी मैं जैसे आपसे बात करता था यूनिवर्सल डिज़ाइन ऑफ़ लर्निंग की जो मैं बात कह रहा था सार्वभौमिक युक्त की जो मैं बात कह रहा था, इस तरीके से कई सारी शिक्षण विधियाँ हैं जो खास तौर से कुछ खास ज़रूरत वाले बच्चों के लिए ही बनी है। तो ये जो खास ज़रूरत वाले बच्चों के लिए बनी हुई शिक्षण विधियाँ हैं, इन शिक्षण विधियों को अपने शिक्षण अधिगम प्रणाली में उसी हिसाब से अनुकूलन करने की हमें बहुत आवश्यकता हर शिक्षक को पड़ती है, वो हमें करने की ज़रूरत है। इसमें मैं एक उदाहरण खास तौर से देना चाहूँगा। अभी कुछ समय से उस पर काफ़ी बात हो रही है कि अभी जो हमारा जो अभी फ़िलहाल जो हमारा सिस्टम है वो जो कम्पिटेटिव है और इसको कोऑपरेटिव बनाने के ऊपर बहुत बात हो रही है। सहकारी अधिगम की आजकल बहुत बात हो रही है, सहकारी अधिगम संबंधित शिक्षण विधियों पर बहुत बात हो रही है। तो आपको सहकारी अधिगम से संबंधित शिक्षण विधियों को उस हिसाब से अपने शिक्षण अधिगम में अनुकूलन करने की बहुत आवश्यकता पड़ती है। अंतिम जो तीसरा क्षेत्र है जिसमें हम अनुकूलन करते हैं वो है आकलन संबंधी। मतलब जब भी आप भिन्न आवश्यकता की बात करते हैं तो जो आकलन है, जो हमारा अभी तक जैसा हम प्रैक्टिस में लाते रहे, जैसा हमारे अभ्यास में है आकलन असेसमेंट और जो मूल्यांकन जो हम करते हैं जिस तरीके से, वो आपका भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों को जब आप बात करेंगे तो एज it is जैसा करते रहें वैसा करने में हमको दिक्कत होगी, उससे हम उतना लाभ नहीं पाएँगे। तो आकलन में भी हमें अनुकूलन करने की लगातार आवश्यकता पड़ रही है और हमको करना चाहिए भी। अब अगर बात करें ये आकलन की, तो ये क्या है ये भी हमारे लिए जानना जरूरी है। आकलन क्या है अगर इसकी बात करें तो इसको हम छोटे-छोटे दो तरीके से समझ सकते हैं। एक तो कॉन्सेप्ट हमारा, एक तो हमारा संप्रत्यय है मापन का और एक हमारा संप्रत्यय है मूल्यांकन का। तो ये जो दोनों संप्रत्यय हैं मापन और मूल्यांकन, इनको जोड़ दीजिए तो इनको जोड़ने से जो संप्रत्यय बनेगा उसको हम कहते हैं आकलन। एक ये साधारण सा तरीका है समझने का कि मापन और मूल्यांकन का योग आकलन होता है, आप ऐसे समझ सकते हैं। एक या इसको दूसरे तरीके से बहुत साधारण तरीके से समझें तो ये कह लीजिए कि विद्यार्थी की प्रगति मापने के बहुत भिन्न-भिन्न तरीके होते हैं। तो जो विद्यार्थी की प्रगति मापने के भिन्न-भिन्न तरीके हैं वही सब आकलन है, वही सब आकलन की पद्धतियाँ हैं, वही सब आकलन के तरीके हैं। जो भी आप प्रगति नाप रहे हैं वो आकलन है। प्रगति नापने का काम जो है वो आकलन का काम है। तो अगर आपको ये बात समझ में रहेगी कि प्रगति मापनी है विद्यार्थी की, तो आपको आकलन भी समझ में आएगा और उसके कोई भी तरीके हो सकते हैं, आकलन के तरीके बहुत सारे होते हैं, उसकी पद्धतियाँ बहुत सारी होती हैं। अब जब आप भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों की बात करते हैं तो भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों के आकलन की जब आप बात करते हैं तो उसकी कुछ खास विशिष्ट चुनौतियाँ हैं जो आपको ध्यान में रखने की जरूरत होती है। तो ये जो जहाँ तक चुनौतियों की बात है, इसमें सबसे पहली चुनौती जो भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों को लेकर के, उनके आकलन को लेकर के आती है, वो भाषा की समस्या है। हमको पता है जो, जो भिन्न आवश्यकता वाले बच्चे हैं, इनमें जो भाषा ज्ञान है वो सारे, वैसे भी अगर आप देखें तो हमारे जो बच्चे होते हैं वो भाषा को लेकर के सब में समान क्षमता नहीं होती है। भाषा जो है वो हर बच्चे की अपनी एक अलग उसकी क्षमता होती है भाषा को लेकर के, उसकी भाषा की समझ को लेकर के, भाषा में पठन को लेकर के और लेखन को लेकर के हर बच्चा भिन्न होता है। तो ये जो भाषा को लेकर के समझ और पठन और लेखन संबंधी चुनौतियाँ हैं, उसको अपने आकलन में भी आपको ध्यान में रखने की जरूरत होती है। अगर आप आकलन में इस पर ध्यान नहीं देंगे, अब अगर आप भाषा का ध्यान नहीं देंगे, आप भाषा की जो समझ है बच्चे की उस पर ध्यान नहीं देंगे, आप उसका पठन की जो क्षमता है उस पर आप ध्यान नहीं देंगे, उसकी लेखन की जो क्षमता है उस पर ध्यान नहीं देंगे। हर बच्चे की विशिष्ट होती है, कोई बहुत तेज़ अच्छा लिख लेता है, कोई एक मिनट में तीन पेज लिखता है, कोई तीन मिनट में आधा पेज लिखता है। तो ये हमको देखने की बहुत सख्त ज़रूरत होती है, ये हम देखेंगे तभी कुछ उस बारे में न्याय कर पाएंगे। एक और चीज़ है इसी से जुड़ी, कार्य क्षमता। हर बच्चे की कार्य क्षमता अलग है, हर बच्चे की अपनी विशिष्ट कार्य क्षमता है और जो उसकी विशिष्ट कार्य क्षमता है उसको आपको ध्यान में रखना है। जब अगर आप उसकी कार्य क्षमता को ध्यान में नहीं रखेंगे तो निश्चित रूप से आपको, जो व्हील चेयर पे बैठा हुआ बच्चा है आप उससे दौड़ने को कहें, और जो बच्चा आप मतलब एथलेटिक्स में चैंपियन है उससे दौड़ने को कहें, तो दोनों की बराबर दौड़ तो नहीं हो सकती है। तो जब आप उसकी भिन्न कार्य क्षमता का ध्यान नहीं रखोगे तो निश्चित बात है कि आप आकलन में न्याय नहीं करोगे, असफल होगे। तो ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि हर बच्चे की जो विशिष्ट कार्य क्षमता है उसका जो आकलन किया जाए उसमें उसकी उस कार्य क्षमता का ध्यान रखा जाए। अब बात करते हैं मानसिक योग्यता की। हर बच्चे की मानसिक योग्यता भी भिन्न होती और ये बात हम सब जानते भी हैं, पर ये बात जानते हुए भी हम अपने आकलन में इस चीज़ पर कई बार केंद्रित, अपना ध्यान केंद्रित नहीं करते। हम सबके लिए एक जैसा ही परीक्षण तैयार करते हैं, हम सबकी एक जैसी ही परीक्षा कराने लगते हैं। जब हम सबकी एक जैसी परीक्षा कराएंगे, सबके लिए एक जैसा परीक्षण तैयार करेंगे, तो निश्चित बात है कि हम कुछ बच्चों के साथ अन्याय कर रहे हैं, क्योंकि हर बच्चे की मानसिक योग्यता भिन्न है। तो जब भी आप परीक्षण करें, आकलन करें, तो आपको इस बात को भी ध्यान में रखना आवश्यक है कि हमारे किस बच्चे की मानसिक योग्यता कितनी है। इसके अलावा एक और चीज़ है जिस पर हमें ध्यान देने की जरूरत होती है, वो है ध्यान केंद्रित करने की क्षमता। हर बच्चे की ध्यान केंद्रित की क्षमताएं भी अलग हैं। और एक बात फिर दोहरा देना चाह रहा हूं कि ये जो मैं बातें कर रहा हूं ये केवल कुछ हैं, उदाहरण के लिए हैं, ये कोई ऐसी लिस्ट नहीं कि बस यही है, इसके अलावा कुछ नहीं है, यहीं आके ख़त्म हो गई सारी बात। ये बहुत सारी चीज़ें, मैं केवल कुछ चीज़ों पर बात कर रहा हूँ। उनमें तो मैं आपसे बता रहा था कि ध्यान केंद्रित करने की जो क्षमता है ये भी हर बच्चे की अलग होती है। कोई बच्चा जो है दस मिनट तक अपना फोकस बना के रख सकता है, कोई बच्चा एक मिनट, आपने सुना होगा जो ए डी एच डी बच्चे होते हैं, ए डी एच डी बच्चे जो होते हैं उनका ध्यान एक दो मिनट से ज़्यादा आप केंद्रित रख ही नहीं सकते। तो अब आप जब हर बच्चे को ये मान के चलेंगे सब पाँच मिनट तक ध्यान केंद्रित कर लेंगे, तो आप जब परीक्षण तैयार करेंगे, आकलन करेंगे, तो आप उस हिसाब से करेंगे, तब आप उस बच्चे को दरकिनार कर रहे हैं, उसके साथ अन्याय कर रहे हैं जो इतने समय तक ध्यान केंद्रित नहीं कर सकता। तो ये भी आपके ध्यान देने की एक चीज़ है कि बच्चे की ध्यान केंद्रित करने की क्षमता क्या है, फोकस कितनी देर तक वो रख सकता है, उसकी उसकी क्षमता क्या है। फिर शारीरिक सीमाएं हैं हर बच्चे, जैसे अभी मैं आपसे कह रहा था कि कोई बच्चा व्हील चेयर वाला है, कोई किसी बच्चे के पैर में दिक्कत है तो उसको आप दौड़ा नहीं सकते हैं ना। कुछ कोई बच्चा है जिसको मान लीजिए बोलने की दिक्कत है तो आप उससे मौखिक सवाल करेंगे तो वो जवाब कैसे देगा। कोई बच्चा जो है वो देख नहीं सकता है, आप उसको ब्लैक बोर्ड पे सवाल लिख देंगे तो वो कैसे उसको समझेगा, जानेगा। तो आप देखें कि हर बच्चे की अपनी एक कुछ शारीरिक सीमाएं हैं और एक शिक्षक के नाते आपका दायित्व तो है कि आप ये पता करें कि किस बच्चे की शारीरिक सीमाएं क्या हैं, और जब आप बच्चे की शारीरिक सीमाओं को जानेंगे तब आप उसी के अनुरूप अपने आकलन को और शिक्षण को परिवर्तित कर पाएंगे, वरना आप नहीं कर पाएंगे, वरना आप उस तरीके के बच्चों, अपने कई सारे बच्चों के साथ आप अन्याय कर देंगे जो कि टीचर से उम्मीद नहीं की जाती है। एक और महत्वपूर्ण बात है कि मनोवैज्ञानिक सीमाएं भी हैं बच्चों की। मनोवैज्ञानिक सीमाएं, जैसे मैंने ध्यान केंद्रित करने की बात की, जैसे और बहुत सारे मनोवैज्ञानिक गुण हैं जो हमको, जिनको ध्यान देने की जरूरत होती है कि बच्चे की अभिवृत्ति क्या है। कई बार देखें आप प्रॉब्लम बिहेवियर होता है, कई बच्चे ऐसे हैं जो समस्या व्यवहार करते हैं, पता कोई बच्चा लड़ने लगता है, कोई बच्चा काटने लगता है, इस तरीके के बच्चे भी कक्षा में होते हैं। कोई बच्चा होता है जो खामखा किसी दूसरे बच्चे की कॉपी चुरा लेता है, इस तरीके की चीज़ें भी होती हैं। तो आपको वो भी देखना है। मैंने उदाहरण दिए, हो सकता है आपको सिर्फ इसलिए कि आपको समझ में आए। अब जो कॉपी चुरा लेता है उसके लिए परीक्षण में कोई चेंज कर नहीं करना है, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि मनोवैज्ञानिक सीमाएं भी बच्चों की हैं, उसके अनुरूप भी हमें अपने आकलन में परिवर्तन करने की, परिमार्जन करने की, अनुकूलन करने की आवश्यकता होती है। तो जो भिन्न आवश्यकता वाले बच्चे हैं वो बच्चे भी सारे भिन्न हैं, तो आपकी कक्षा के बच्चों की आवश्यकताएं जो हैं वो दूसरों से भिन्न हो सकती हैं, तो आपकी जो परीक्षाएं और मूल्यांकन और आकलन हैं वो दूसरों से भिन्न होंगे। इसको आपको एक चीज़ है जो आभासिक अशाब्दिक परीक्षण का उपयोग ज़्यादा करना चाहिए। जब हम भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों की बात करते हैं तो हमको आभासिक अशाब्दिक परीक्षण, मतलब जो नॉन वर्बल टेस्ट है, उन पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, उनका ज़्यादा उपयोग करना चाहिए। एक और चीज़ जिसको हमें ज़्यादा ध्यान देना चाहिए वो है अवलोकन, ऑब्जर्वेशन। एक अच्छे अध्यापक को ऑब्जर्वेशन की मदद से ढेर सारा आकलन करना चाहिए, उसको परीक्षा ही लेने की आवश्यकता हो इसकी ज़रूरत मुझे कम से कम कम दिखती है। मुझे लगता है कि ऑब्जर्वेशन एक बहुत बड़ा टूल है, एक बहुत बड़ा यंत्र है जिसकी मदद से आप जो है बच्चों का आकलन करते हैं और आपको करना चाहिए। और भिन्न आवश्यकता के बच्चों की जब आप बात करते हैं तो अवलोकन आपके लिए और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। एक और चीज़, जैसे व्यक्तिगत शिक्षण को प्राथमिकता देनी आवश्यकता है, आवश्यक है, उसी तरीके से व्यक्तिगत आकलन को भी प्राथमिकता देनी आवश्यक है। हर बच्चे के आकलन को आपको अलग-अलग कंसिडर करना पड़ेगा, अलग-अलग उस पर ध्यान देना पड़ेगा, वरना हो सकता है कि किसी बच्चे को आप मिस कर जाएं, किसी बच्चे के साथ आप अन्याय कर जाएं। एक और चीज़, अनौपचारिक मूल्यांकन जो है उसकी जो पद्धतियां हैं उन पर आप ज़्यादा ध्यान फोकस करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि हर बच्चे की आकलन संबंधी ज़रूरतें भिन्न हैं, उसकी अपनी विशेषताएँ भिन्न हैं तो आपको अनौपचारिक मूल्यांकन पर फोकस करना पड़ेगा। इसके अलावा सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, आप ध्यान दीजिए, भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों के लिए आपको सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की पद्धतियों पर ही काम करना है, उन्हीं का उपयोग करना है, वही महत्वपूर्ण है सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है जिस पर मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, बात करना चाहूँगा, वो है टीम से चर्चा। जब भी आप भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों की बात करते हैं तो हम हम एक टीम की बात करते हैं। इस टीम में शिक्षक शामिल होते हैं, प्राचार्य यानी प्रशासक शामिल होते हैं, डॉक्टर, थेरेपिस्ट होते हैं, योग शिक्षक होते हैं, खेल शिक्षक होते हैं, संगीत शिक्षक होते हैं। इन सबकी एक टीम बनती है जो कि अलग-अलग तरह से इन बच्चों से डील करते हैं। तो इनको सबको मिला करके बैठा करके अगर इनकी सबकी राय से अगर आप आकलन करते हैं तो बेहतर रहता है। एक और चीज़ जो ज़रूरी है वो है विशेषज्ञों की राय। कई बार आपको कुछ खास मसलों में, कुछ खास मामलों में विशेषज्ञों की राय की भी आवश्यकता पड़ती है, तो उसमें संकोच ना करें। अगर किसी विद्यार्थी के मामले में आपको कोई बात समझ नहीं आती है तो आप विशेषज्ञ से भी आकलन के विषय में राय ले सकते हैं। एक और बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है जो हमको ध्यान रखना है, वो है विद्यार्थी की और अभिभावकों की सम्मति। कई मामलों में विद्यार्थियों से आकलन के विषय में सम्मति लेने की, मतलब उनकी अनुमति लेने की, उनसे हामी भरवाने की आवश्यकता होती है, जो हम कभी करते नहीं हैं। पर इस अगर कुछ ऐसे भी विद्यार्थी होते हैं जिनमें उनकी राय का मतलब नहीं होता है, उनको आपके उनके केस में उनके अभिभावकों से सम्मति या अनुमति लेने की आवश्यकता होती है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है जिस पर हमें ध्यान देने की जरूरत है। एक और चीज़ है, मूल्यांकन में कुछ खास अनुकूलन भी हैं जिन पर हम लोग चर्चा करते हैं, जो आपको इधर उधर सब जगह दिखाई भी पड़ेंगे। कुछ लोग होते हैं जो धीरे धीरे लिख पाते हैं, उनके लिए हमें परीक्षा बाकी बच्चों के लिए अगर दो घंटे के तो उनके लिए तीन घंटे कर दीजिए, चार घंटे कर दीजिए। टुकड़ों में परीक्षा का आयोजन कर लीजिए, एक घंटे की आज कर ली, आधे घंटे की कल कर ली, आधे घंटे की दो, दो दिन बाद कर ली। हमें को तो परीक्षा लेनी है, बच्चे की परीक्षा लेनी है, कहाँ भागा जा रहा बच्चा और कहाँ जा रहे हैं हम, तो टुकड़ों में कर लीजिए। एक और चीज़, कुछ बच्चे हैं जो जैसे मान लीजिए आपका एक जो दृष्टिबाधित बालक है जो लिख नहीं सकता है तो वो बोल सकता है उसको, तो आप उसको लिपिकार दे दीजिए, वो बोलेगा, लिपिकार लिखेगा। और आपको मालूम है हम इम्तिहान में देते हैं, बहुत सारी परीक्षाओं में ये उसकी सुविधा दी जाती है। एक और काम कर सकते हैं, हम प्रश्न थोड़ा कम पूछें। दूसरा मैंने आपसे कहा था कि भाई अशाब्दिक कर लीजिए, मौखिक कर लीजिए। तो इस तरीके के कुछ परिवर्तन करने से हम इस तरीके के भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों को इनके आकलन में न्याय कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के अगर हम संक्षेप में बात करें कि आज हमने क्या-क्या सीखा, तो आज हमने इस वर्तमान उसमें भिन्न योग्यता वाले विद्यार्थी कौन हैं, भिन्न क्षमता वाले, भिन्न आवश्यकता वाले, उनके क्या प्रकार हैं, उनके शिक्षण अधिगम के लिए हमें क्या तैयारी करने की ज़रूरत है, अनुकूलन क्या होता है, उसको कैसे करते हैं, कहाँ करते हैं, आकलन का क्या अर्थ है, भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों के मामले में आकलन संबंधी चुनौतियाँ क्या हैं, भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों के आकलन हेतु सुझाव कुछ हमने दिए जिस पर हमने बात की। तो मुझे लगता है कि आपको भिन्न आवश्यकता वाले बच्चों के शिक्षण अधिगम और उनके आकलन के विषय में पर्याप्त जानकारी हो गई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।